हाय फ्रेंड्स, हमारे देश में अक्सर लड़के और लड़कियाँ ऐसा समझते हैं कि English बोलना बहुत अच्छी बात है, English बोलने से स्मार्ट लगते हैं। बाकी लोगों की भी सोच यही रहती है कि वो जिन्हें English बोलता देखते हैं उन्हें समझते हैं ये बहुत पढ़े लिखे हैं, बहुत समझदार हैं। इसलिए हर किसी की ख्वाहिश होती है कि वो English में बात करे। English सीखना बहुत मुश्किल नहीं, आसान है। मैं आपको आज सिखाने वाली हूँ जब आप Shopping करने जाएं तो English में बात कैसे करें, कौन सी चीज़ पसंद करनी है, कौन सी चीज़ कैसी है, क्या आपके पास वो चीज़ मिलेगी, ये कलर मुझे पसंद नहीं है, इन सब बातों को English में हम कैसे पूछते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम English में Shopping के बारे में बात करना सीखेंगे। जब हमसे सेल्समैन पूछता है क्या आपको ये पसंद है या आपको मैं कुछ दिखाऊं, तो आप समझ नहीं पाते English में कैसे बात करें। तो शुरू करते हैं English में बातचीत। सबसे पहले हम घर में जब बात करते हैं और पूछते हैं, सोचते हैं कि हम Shopping के लिए चलें, तो हम आपस में कहते हैं let's go shopping this weekend, मतलब हमें Shopping के लिए इस वीक चलना चाहिए। उसके बाद जब आप shop में जाते हैं, आपसे असिस्टेंट्स के लिए वो पूछता है सेल्स पर्सन कि, कि क्या दिखाऊं या क्या चाहिए, तो आप क्या कहते हैं, मैं बस ऐसे ही राउंड ले रही हूँ या ऐसे ही देख रही हूँ। तो क्या कहेंगे, no thank you, I am just browsing या I am just looking around. अब आपको कहना है मैं कॉटन टी शर्ट ढूंढ रही हूँ, तो क्या कहेंगे, yes I am looking for a new cotton T shirt. मैं काली जीन्स ढूंढ रहा हूँ, तो कहेंगे I am looking for black jeans. अगर आपको कहना है कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड के लिए बर्थडे के लिए कोई गिफ्ट ढूंढ रहा हूँ, तो कैसे कहेंगे, I am looking for something for my girlfriend's birthday. इसके बाद अगर आपको कोई साइज़ अलग चाहिए, कोई कलर अलग चाहिए जो आप कपड़ा देख रहे हैं, कपड़े की shop में है, तो आप कैसे बात करेंगे, क्या आपके पास ये वाला नीला रंग है, तो कैसे कहेंगे, do you have this blue.
क्या आपके पास इसमें से अड़तीस नंबर की टी शर्ट है? Do you have these in size thirty eight? क्या आपके पास कॉटन में इसी तरह की कुछ और कपड़े हैं और चीज़ें हैं? तो क्या कहेंगे? Do you have something like this but cotton? इसके बाद जब आपको कोई कपड़ा पसंद आ जाता है या लगता है मुझे ठीक आएगा, तब आप किस तरह पूछते हैं, क्या बातें करते हैं? कहते हैं ये अच्छा है पर ठीक से फिट नहीं आ रहा। अगर आपको ऐसा कुछ बोलना है तो क्या कहेंगे? It's nice but it doesn't quite fit. क्या आपको लगता है कि ये मुझे सूट करता है? कभी आप आपस में पूछते हैं या सेल्स पर्सन से भी कभी पूछ लेते हैं कि अब मेरे ऊपर ये अच्छा लग रहा है, तो कैसे कहेंगे? Do you think this suits me? अब आपको किसी अपने साथ में आपके जो खड़ा है आपको उसको बताना है कि आपके ऊपर ये रंग बहुत सूट कर रहा है, तो कैसे कहेंगे? Orange really suits you, orange really suits you. क्या आपको लगता है कि ये अच्छा लगेगा? Do you think this looks good? ये कंधे पर बहुत ढीला है, आपको फिट नहीं आ रहा, कंधे पर ढीला आ रहा है, तब आप कहेंगे it's a little baggy around the shoulders, it's a little baggy around the shoulders. मुझे लगता है कि मुझ पर पिंक वाला ज़्यादा अच्छा लगेगा, तब आप कहेंगे, अगर आपको ये कहना है I think I would look better in the pink one. अब इसके बाद आप पूछ रहे हैं कि मैं इनको ट्राई कर लूँ, पूछना पड़ता है शॉपकीपर से कि ट्राई कर लूँ या नहीं कर लूँ, तब आप कैसे कहेंगे क्या मैं ट्राई कर सकती हूँ? I am going to try this on. Changing room कहाँ है? आपको पूछना है कि चेंज रूम कहाँ है, where are the changing rooms. मैं इसे ट्राई करना चाहूँगी, I will just try it on here. मान लीजिए आपको वो चीज़ बहुत महंगी लग रही है, कोई कपड़ा महंगा लग रहा है और आप कह नहीं पा रहे हैं या कहते हैं तो कैसे कहते हैं, मुझे नहीं लगता कि मैं ये अफोर्ड कर सकता हूँ, I am not sure I can afford it. क्या इस पर फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है? अगर आपको ऐसा कुछ पूछना है तो आप कहते हैं is it currently on fifty percent discount. क्या आपके पास कोई चीज़ सेल में है? अगर आप पूछते हैं तो कैसे पूछेंगे? Do you have anything on sale at the moment. क्या आप एक साथ दो चीज़ें खरीदने पर डिस्काउंट देंगे? Do you offer a discount on two piece purchase. इस तरह आप English में बात करके अपनी बात पूरी कर सकते हैं।
आशा है Shopping से रिलेटेड ये Sentences आपको समझ में आए होंगे और आप इन्हें याद रखेंगे, अच्छे से English बोलना सीख सकेंगे। Thank you.